हुआ दोस्तों स्वागत है आप लोग का अपना ही चैनल पर मैं पपु कुमार और आप सब देख रहे हैं मेडिकल आप रोजाना के तरह आज हम बात करने बाले हैं बेयाम के ऊपर जी हाँ याने के एक्सरसाइज के ऊपर एक्सरसाइज या बेयाम करना स्वास्त के लिए लवदायक होता है ये बात हर कोई जानता है कई बार हम एक्सरसाइज से बचने के लिए बहाने खुज लेते हैं या फिर हजार बार सुचने के बाद भी उससे अपनी दिन चर्या कानिवाडिया अंग नहीं बना पाते हैं आप स्वास्थ होंगे तभी आपका दिमाग भी स्वास्थ होगा और आप किसी भी तरह के काड़ी आसानी से कर पाएंगे लोग इन सब के लिए बहुत ही तरह के परियास करते हैं लेकिन इंसम में से बेहतर और बेस्ट होता है रोजना ब्यायाम करना यानिक एक्सरसाइज समय में करने से हमने बहुत फायदे होते हैं याना किया अवाल हम में स्वास्थ रखता है बलकि बहुत सी बीमाण और अन्य चीजहं भी दूर रखता है जो हमारे सरीर के लिए बहुत जरुरी होता है अगर आप पूरा दिन आपको खुद ही अच्छा महसूदी होगा सुबह जल्दी उठकर एक्सराइज करने से दिमागी नौसों को खोला जा सकता है जिसे आपको अच्छा तो लगेगा ही साथ ही आपका दिमाग और तेज से काम करेगा अगर आप चाहते हैं कि आप ऐसे ही रहे तो रोजाना का एक्सराइज आज से ही सुरू कर दे और फिर देखो नतिजा कुछी दिनों में आपके सामने होगा आज हम आपको बताएं कि रोजाना एक्सराइज करने से कुछ फाइद है जिसे आपको खुद एक्सराइज करने की तरफ मोटिवेट कर सके और अपनी सेहत का धियान आसानी से खुद ही रख सके तो आये जानते हैं कौन-कौन सेरी से फैदा है तो वीडियो का आगे बढ़ाने से पहला भी तब इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाका भी मेडिकल होग को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने से आपको सुधा और साफ ऑक्सिजन मिलती है जिसकी हमारे सरीर को सबसे ज़्यादा जरूरत होती है रोजाना के परदूसन से हमारे फैदों में गंदी हवा भर जाती है जो उन्हें कमजोर बना देती जिसे हमें बहुत सी बिमारी होने का खत्रा बना रहता है इसके लिए रोजाना सुबा जल्दी उठकर एक्सराइज करें जिसे आपको सुधा और साफ ऑक्सिजन मिलेगे और आप स्वस्त रहेंगे रोजाना एक्सराइज करने से आपको रोजाने होने वाले टेंशन और परेसानी और तनाब से मुक्ति मिलती है किसी भी तरह के तनाब हो इसका सिधा असर आपके दिमाग पर पड़ता है जो आपकी सहत के लिए ठीक नहीं होता है इसलिए रोजाना सुबा उठकर कुछ देर एक्सराइज करें जिसे आप सभी तनाब से मुक्ति महसूस करेंगे और स्वस्त रहेंगे आजकाल के खान पान के चलते पाजन किर्या में परिशानी बहुत आम हो गई है हर दूसरा बेक्ति ही से परिशान है एक्सराइज पेट की सभी समस्या को दूर करता है अगर आप चाहते है कि आपका पाजन तंद्र सही रहे और आपकी किसी तरह की परिशानी ना हो उसके लिए रजाना सुबह जल्दी उठे और कुछ देर एक्सराइज करें आपकी पेट से समद्दित सभी परिशानी दूर हो जाएंगे और आपका पाजन तंद्र सभी काम करेंगे अगर आप अपने बढ़ते हुए वजन से परिशान है और छोटकारा पाना चाहते है तो इसमें एक्सराइज आपकी मदद कर सकता है सुबह जितना जल्दी हो सके उठकर आप एक्सराइज करेंगे उतनी ही या आपके सरीर में से केलोरी कम होगी और आपका वजन घटेगा इसकी मदद से आपका वजन तो घटेगा ही लेकिन इसके अलाबा चूस्त और स्वास्ती भी दिखाई देंगे अगर आपको समय समय पर विमारी होती रहती है और आप उसे बहुत तंग आ चुके है तो आपको एक्सराइज का सहारा लेना चाहिए रोजना सुबह उठकर थोड़ा सा समय बेयाम और एक्सराइज केरे निकालने से आपका इम्यून सिस्टम पड़ जाता है यानि कि मजबूत हो जाता है जिसे आपको जल्दी से कोई बिमारी नहीं छूपाती है और आपका स्वास्थ और चूस्त रहते है बिमारीयों को तो रहता है और वो दूबले पतले दिखाई देते हैं रोजना के बेयाम और एक्सराइज के आपको समय पर भूख लगती है जिसे आप अपनी अभिशेक्ता का अनुसार खाना खाते है और अपनी शिहत का धियान रखते है एक्सराइज करना से हमानी शिहत के लिए बहुत ही नमर नान रीटिससेज कॉलेस्ट्रॉल के आश्टर को कम होता है और हानिकारी को कम करकी एसडियल को बढ़ाने में मदद मिलती है इससे हिरदही अधिक मात्रह में बलट पंप करता है और हम अधिक मात्रह में ऑक्सिजन लेपाते है नमाब टेन प्रिविंट्स फ्रॉम केंशर देल एक्सराइज आपको केंशर जैसे खतरनाक रोग से बचा सकती है इसे विवेंट पर कार केंशर खास्तर पर कॉरोर कैंशर और बोलड कांशर खतरा कम हो जाता है, जितना मैंने फैद्य बताई वो सब आपके लिए सिहत बहुत ही फैद्य म जिन्हें तबाई से दूर करने में आसमर्थ रहते है डेली सुबह उठकर आप थोड़ा सा समय बयायाम को दिया जाए तो हमें उसे बहुत लाव मिलेगा आसा करता हो आप भी करोगे आपसे कुछ लोग किसी भी समय बयायाम कर लेते है जैसे कि साम या रात के समय में लेकिन एकसरसाइज करने की सही समय सुबह में है यानि कि प्रातकाल में है इस समय इसलिए ज़्यादा फैदा होता है क्योंकि इस समय में बातावरन एकदम साफ और सुधा होता है और exercise करने के लिए इसी बात अबरन की जरूरत होती है अगर आपको भी किसी तरह की समस्या है और आप भी खुद को स्वस्त और चूस्त रखना चाहते है तो सुभई समय से उठे और आपने रोजना के थोड़ा सा समय निकाल कर बेयाम करे यानि कि exercise करे जिसे आप से सभी समस्या दूर रहे गया और आप खुद को अच्छा और एकदम फीट महसूस करेंगे मैं कहता हूँ आप सब खुश रहे और स्मार्ट रहे और हेल्दियर रहे तो हमारे दिये के जनकारी आपको कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक कीजिए दोस्तों के साथ सेर कीजिए रिलेटिव के साथ ही शेर कीजिए और जितना हो सके सोचल मेडिया में शेर कीजिए उनको भी बताए कि बियायाम और exercise की कितना भैदा है और एक बात और सुन लो टूमड याने की कल कल से ही आप exercise सुरू करना कर दीजिए तो अभी तक इस चानल को सब्सक्राइब नहीं क्याए तो प्लीज जाके अभी medical hub को सब्सक्राइब करें और जुरे रे इस चैनल से और साइट में जो बेल आकाने उसे प्रेस कर लिजे ता झाल